सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? तो स्वागत करता हूं मैं आपका अपने गेमिंग चैनल में, जिसका नाम है GAME BOY. और आज हम एक बार दोबारा से खेलने जा रहे हैं ocean is home island life simulator game. तो हमसे एक सब्सक्राइबर ने पूछा था कि हम गन और बुलेट कैसे बनाएं। तो बस गाइस, इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि हमें गन और बुलेट कैसे बनानी है। गन और बुलेट बनाने के लिए अपने को तीन चीज़ मेन चाहिए। एक चाहिए सल्फ़र, दूसरा चाहिए मेटल और तीसरा चाहिए हमें चारकोल। ये तीन आइटमें अपने पास होनी चाहिए। तो पहले तो चलते हैं हम उस लोकेशन पे जहाँ पर अपने को ये तीनों आइटमें मिलेगी। तो चलते हैं नीचे और अपनी गाड़ी में बैठते हैं और उस लोकेशन पे चलते हैं हम। पहले सही था यार, अपने को गन और बुलेट शॉप से मिल जाती थी, बट अब बनानी पड़ेगी यार, बहुत दिक्कत है, बहुत सामान ढूंढ के लाना पड़ता है। तो मैंने अपना गैराज ओपन कर दिया, अपनी गाड़ी को बाहर निकालते हैं। तो अब चलते हैं सीधा उस लोकेशन पे जहाँ पर अपने को मिलेगा सल्फर, चारकोल और मेटल। और आप जैसा कि मैप में देख रहे हैं, ये स्टोन के निशान बने हुए हैं ना, अपने को यहीं पर सल्फर, चारकोल और मेटल मिलेगा। स्टोन हमें तोड़ने पड़ेंगे और उसके अंदर से इन्हें ढूंढ के निकालना पड़ेगा। तो मैं अपनी गाड़ी उठा के सीधा निकल चुका हूँ उस लोकेशन पे। तो गाइस शॉर्टकट मारते हम पहुँच गए हैं। ये देखो, ये जो आपको स्टोन दिख रहे हैं ना, इसी के अंदर से हमें वो चीज़ें मिलेगी। तो मैं उतर जाता हूँ अपनी गाड़ी से। ओके गाइस, अब देखो, अब ये जो आप रेड स्टोन देख रहे हो और ये जो थोड़ा येलो टाइप स्टोन है ना, इसके अंदर से हमें मिलेगा चारकोल। तो इसे तोड़ना स्टार्ट करते हैं। इसमें से स्टोन मिला है, देखो चारकोल भी मिला है अपने को, स्टोन चारकोल। स्टोन अपने किसी काम का नहीं है, मेन चारकोल अपने बहुत काम का है, तो मैंने वो ले लिया है। यहाँ पर और भी पत्थर होंगे। तो अपने को ये येलो टाइप है ना, थोड़ा मस्टर्ड सा, इसी के अंदर से ही चारकोल मिलेगा। और अब चलते हैं दूसरी लोकेशन पे जहाँ पर हमें मिलेगा मेटल और और सल्फर। ये जो मेटल और है ना, एक तरीके का ये रॉ मेटल है, इसको हम अपने फार्नेस के अंदर डाल के मेटल की बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। और जो सल्फर है ना, सल्फर से हम GUN POWDER बनाते हैं और जिससे हम बुलेट बना सकते हैं। तो हम पहुंच चुके हैं उस लोकेशन पे जहां पर अपने को मिलेगा मेटल और और सल्फर। आप ये ब्लैक ब्लैक से स्टोन देख रहे हैं ना, अपने को इसे कोई तोड़ना है जिससे अपने को मिलेगा वो दोनों आइटम है। तो इन्हें तोड़ना स्टार्ट करते हैं।
तो इससे अपने को मेटल और मिल गया, सल्फ़र भी मिल गया भाई। ये देखो मेटल और और सल्फ़र, तो इनसे अपने को ये दोनों चीज़ें मिल जाएगी। इन्हें जल्दी से तोड़ लेते हैं और उसके बाद चलते हैं अपने घर पर। तो यहाँ पर जितने भी स्टोन है उनसे मैंने सल्फ़र और मेटल और ले लिया। अब चलते हैं अपने घर पर और मैं आपको बताऊंगा कि इन्हें कैसे यूज़ करके हम गन और बुलेट बना सकते हैं। तो हम घर पहुंच चुके हैं और मैं अपनी गाड़ी को यही गैराज में खड़ी कर देता हूँ। गैराज भी खोला हुआ है अपना। और अब चलते हैं अपने फार्नेस के पास, इसे ओपन करते हैं। तो गाइस ये है अपना स्टोन फार्नेस। इस स्टोन फार्नेस के अंदर अपने पास जो मेटल और था ना, उसे डालकर हम मेल्ट कर लेंगे और मेल्ट करने से अपने को मिलेगा मेटल फ्रैगमेंट। और इसी मेटल फ्रैगमेंट से ना हम बुलेट बना सकते हैं, GUN POWDER बना सकते हैं और अपनी गन भी बना सकते हैं। तो मैंने इसके अंदर वो डाल दी है और अब इसके अंदर आग लगाते हैं ताकि जो अपना ये मेटल ओर है ना, ये मेल्ट होना स्टार्ट हो और इसका मेटल फ्रैगमेंट बन जाए। तो हमें थोड़ा वेट करना पड़ेगा जब तक अपना मेटल फ्रैगमेंट तैयार नहीं होता, उसके बाद आगे का काम करेंगे। तो गाइस अब चलते हैं, चल के देख लेते हैं, क्या पता अब अपना मेटल फ्रैगमेंट तैयार हो गया हो। वैसे इसमें भाई आग लगना बंद हो गई, मतलब ओ ठीक है भाई, अपना मेटल फ्रैगमेंट तैयार हो गया। इसे कलेक्ट करते हैं यहाँ से। तो अब हम सबसे पहले बनाएंगे गन। तो चलते हैं गन बेंच के पास, देखते हैं हम कौन कौन सी गनों को क्राफ्ट कर सकते हैं। तो गाइस ये है हैंडमेड हैंड गन, तो इसे हम क्राफ्ट कर सकते हैं। अपने को वुड चाहिए और मेटल फ्रैगमेंट चाहिए। और ये है हैंडमेड कार्बाइन और ये है हैंडमेड AMMO. इसके अंदर हम AMMO भी बना सकते हैं, बट अपने को AMMO बनाने के लिए GUN POWDER चाहिए। अपने पास मेटल फ्रैगमेंट तो है ही, तो अब हम बनाएंगे GUN POWDER। तो हम पहले एक काम करते हैं, एक गन बना लेते हैं। तो मैं बनाने वाला हूँ हैंडमेड कार्बाइन। तो अपनी गन बनना स्टार्ट हो गई है, थोड़ा सा ही टाइम लगेगा। तो फाइनली गाइस अपनी गन क्राफ्ट हो चुकी है, इसे लाते हैं अपनी मेन इन्वेंट्री में। तो गाइस ये है गन। और भाई ये तो ऐसे लग रही है जैसे गुब्बारे फोड़ने वाली गन नहीं होती जो मेले में होती है, भाई वैसी गन लग रही है। अब हमें इसके लिए बुलेट भी बनानी पड़ेगी, तो चलो पहले हम बुलेट बना लेते हैं, उसके बाद इसे यूज़ करके देखेंगे। तो अब मैं चेक करने वाला हूँ कि GUN POWDER हम कैसे बनाएंगे। इसके अंदर है ना GUN POWDER बनाने की रेसिपी? नहीं यार, इसके अंदर GUN POWDER बनाने की रेसिपी नहीं है। अपने को GUN POWDER बनाने की रेसिपी कहाँ मिलेगी भाई? हाँ, इसमें चेक कर लेते हैं एक बार।
यार अपने को GUN POWDER बनाने की रेसिपी नहीं मिल रही, इसके अंदर चेक करना पड़ेगा एक बार, इसको ऐसे देखना पड़ेगा तभी पता चलेगा। इसमें नहीं नहीं यहाँ पर नहीं है। ऑल राइट गाइस, अपने को मिल गई GUN POWDER बनाने की रेसिपी, ये रही। और अपने को क्या चाहिए भाई, ये गोल्डन गोल्डन से क्या है? ये तो अपने को पता है चारकोल है दूसरे वाला, बट ये दूसरी चीज़ क्या है, इसे अपने को क्राफ्ट करना पड़ेगा। ये गोल्डन सा है जो, तो अपने को कहाँ क्राफ्ट करना है, इसके अंदर शायद मैंने वो देखा था। ओके तो ये ओके तो ये है सल्फर। GUN POWDER के लिए सल्फर बनाने के लिए अपने को चाहिए सल्फर, और जो कि हम उन स्टोनों से लेकर आए थे जहाँ से हमें मेटल मिला था। तो अब मुझे सल्फर बनाने के लिए ना अपने पास बहुत सारा सल्फर पड़ा है भाई, ये देखो कितना सारा सल्फर है। तो चलते हैं अपने फार्नेस के पास और इसके अंदर हम सल्फर क्राफ्ट कर लेते हैं। ये रही सल्फर की रेसिपी, अपने को इसके अंदर वुड डालना है और स्टार्ट कर देना है। तो सल्फर बनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, अपने को वेट करना पड़ेगा। तो फाइनली गाइस अपना सल्फर भी तैयार हो चुका है, इसे लाते हैं अपनी इन्वेंट्री में और ये तैयार होता रहेगा। तो हमको बनानी है हैंडमेड AMMO. तो AMMO हम नहीं, उससे पहले अपने को GUN POWDER बनाना है ना, तो GUN POWDER बनाने की रेसिपी कहाँ है? इसी में तो मैंने अभी देखी थी भाई, कहाँ चली जाती है? ये रही। ओके तो GUN POWDER बनाने के लिए अपने को चाहिए सल्फर और चारकोल। चारकोल तो अपने पास है। GUN POWDER को बनाना भी स्टार्ट कर देते हैं हम। तो अब अपना GUN POWDER भी बन के तैयार हो चुका है। तो अब बारी है बुलेट बनाने की, यानी कि हैंडमेड AMMO बनाने की। तो ये रही, इसे करते हैं क्राफ्ट। ओ भाई ये सही है, इसके अंदर कितनी जल्दी जल्दी अपनी AMMO क्राफ्ट हो रही है। तो भाई इतनी मेहनत के बाद अपनी गन भी क्राफ्ट हो चुकी है और AMMO भी क्राफ्ट हो चुकी है। अब बारी है इसका ट्राई करने की, ये गन चलने में कैसे और इससे कितना डैमेज पहुंचेगा एनिमी को। ओ चलने में तो बढ़िया है भाई ये, बट एक दिक्कत है, ये एक एक करके बुलेट फायर करती है, ऑटोमेटिक नहीं है। अपने को यार मेन ऑटोमेटिक गन चाहिए थी। चलो एक बार इसे भी ट्राई करके देख लेंगे, चलेंगे एक बार ज़ॉम्बी आइलैंड और ज़ॉम्बी पे ट्राई करनी पड़ेगी अपने को। तो बस गाइस इस वीडियो को करता हूँ मैं यहीं पर एंड। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ अगले वीडियो के लिए बेल आइकन को दबा देना ताकि जो भी मेरे नए गेम का वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.
Style.